अगर आपका टैरो Occultt में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब बहुत सिंपल सिंपल बेसिक चीज़ों से लेकर जो भी मेन मेन टॉपिक हैं, each and everything connected and related to tarot is covered in this course. अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे आप एक प्रोफेशनल टैरो कार्ड रीडर बन सकते हैं, अपना करियर टैरो में बना सकते हैं, ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए July 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं जुलाई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज रहेंगी आपके लिए, इस Relationship के लिए आप क्या महसूस करेंगे, फाइनली जुलाई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, यानी कि लगन से भी देख सकते हैं, नाम की राशि से भी देख सकते हैं, सन साइन मून साइन से भी देख सकते हैं। जिस साइन से आप कनेक्टेड फील करते हैं या फिर आपको लगता है कि ये आपका साइन है, उसी साइन के हिसाब से आप Tarot Reading को देख सकते हैं। तो चलिए जी देखते हैं कि July 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। तो चलिए Scorpios, आप लोगों के लिए देखेंगे July 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फाइव ऑफ इमोशंस। और ये कार्ड कहता है कि जुलाई मंथ में किसी चीज़ को लेकर एक रिग्रेट रह रहा है। और देखिए इस रिग्रेट, इस अफसोस के लिए सब Scorpios के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम देखें तो हो सकता है कि कोई गलती आपसे हुई या फिर आपके Partner से हुई, उस पर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, या फिर कुछ एक्सपेक्टेशंस आपको आपके Partner से थी और आपके Partner ने उस तरीके से रिस्पॉन्स नहीं दिया या फिर उस तरीके से उनका बिहेवियर एटीट्यूड नहीं रहा और ये चीज़ आपको परेशान कर रही है। और आप अगेन मैं कहूँगी जो चीज़ें ठीक नहीं हैं Relationship में उसी पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि मेजर रीज़न आपके यू नो मायूस होने का या फिर अफसोस करने का कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। आप क्योंकि उन चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं जो आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं, तो यही एक रीज़न ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। और अगर आप जुलाई मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर करना चाहते हैं तो थोड़ा सा अपनी एनर्जीज़ में शिफ्ट ज़रूर लेकर आएँ, एक पॉजिटिव माइंडसेट ज़रूर रखें। ऐसा किया तो जुलाई मंथ बेहतर जाएगा, नहीं तो देखिए बहुत ग्रेट आपकी एनर्जीज़ नहीं रहती हुई दिख रही हैं। अभी हम देखेंगे कि Relationship में क्या हो रहा है, आपके Partner का क्या एटीट्यूड बिहेवियर होगा, लेकिन जो भी Relationship में हो रहा हो, जो भी आपके Partner का बिहेवियर हो, अगर आप अपना माइंडसेट नहीं चेंज करेंगे, आप अपना देखने का नज़रिया नहीं बदलेंगे, तो आप थोड़ा सा मायूस परेशान हो सकते हैं।
और देखिए इसी रीज़न की वजह से या फिर अदरवाइज भी द वर्ल्ड रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक अधूरापन, एक इनकम्प्लीट फीलिंग या तो आप महसूस कर रहे हैं या फिर किसी चीज़ को Relationship से रिलेटेड कंप्लीट करके आप नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं, आप नहीं कर पा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है, आप लोग डिफरेंट सिटीज़ में रहते हैं, डिफरेंट कंट्रीज़ में रहते हैं, उसकी वजह से कुछ you know चीज़ें ज़्यादा बड़ी हो रही हैं। होता है ना जब हम लोग साथ हैं तो छोटा-मोटा भी मनमुटाव हुआ वो उसी टाइम रिजॉल्व हो जाता है, लेकिन अगर डिस्टेंस होता है तो छोटी-मोटी जो भी मनमुटाव होता है वो थोड़ा सा बड़ा हो जाता है। तो कुछ के लिए ये भी एक सिनेरियो रह सकता है। यहाँ पे डेटिंग का कार्ड कहता है कि जो भी आप महसूस कर रहे हो, कहीं आप अपने Partner से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, मिलना चाह रहे हैं, एंड कहीं three of emotions reverse and helping hand के कार्ड कहते हैं आपको मन ही मन एक you know partner की तरफ से सपोर्ट चाहिए। अब आप अपने Partner से इस चीज़ को एक्सप्रेस कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, ये सब स्कॉर्पियोज के लिए डिफर करेगा, लेकिन कहीं डीपर लेवल के लिए आप अपने Partner का साथ, अपने Partner का सपोर्ट, अपने Partner की हेल्प चाहते हुए दिख रहे हैं। और कहीं आपको ये भी लग सकता है कि सबने आपको किसी भी चीज़ को लेकर सपोर्ट किया, लेकिन Partner की तरफ से वो एक you know supportive energies नहीं रही। यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड अगेन इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि शायद you know बाकी सारे लोग आपके साथ हैं, लेकिन उनके साथ को आप इंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, उनके साथ को आप नहीं उतना फोकस कर पा रहे हैं। आप शायद you know partner की तरफ से कुछ एक सपोर्टिव एनर्जीज चाह रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई गेट टुगेदर है, कोई पार्टी है, कोई रीयूनियन है जुलाई मंथ में या एंड जुलाई में, जिसको आप अवॉइड कर रहे हैं, जिसको आप you know ignore कर रहे हैं, यानी कि आप नहीं उस चीज़ को अटेंड कर रहे हैं, नहीं पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं, और अगर पार्टिसिपेट कर भी रहे हैं तो आप इंजॉय नहीं कर रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner अगर डीपर लेवल के लिए मैं देखूं तो मिड जुलाई तक the hunter and hot dog appetite के कार्ड्स कहते हैं कि एक क्रेविंग आपके लिए है, आपसे मिलने की चाह है, आपको कहीं ना कहीं चेस करना चाह रहे हैं, परस्यू करना चाह रहे हैं, और ये मन ही मन की एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। सरफेस लेवल के लिए जितना उनके मन में चाहत है आपसे कनेक्ट करने की, उतना वो एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते हुए दिख रहे हैं, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि एक्सप्रेसिव नहीं होते हुए दिख रहे हैं। फाइव ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड कहता है कि कुछ कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज उनके पर्सनल फ्रंट में है, प्रोफेशनल फ्रंट में है, उसकी वजह से या तो वो इस Relationship पे आप पे नहीं फोकस कर पा रहे हैं, या फिर आपके साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है, या फिर उनके मन में कोई दुविधा चल रही है। तो देखिए कोई भी रीज़न हो सकता है, ये जनरल रीडिंग है, लेकिन कहीं you know बहुत एट पीस वो नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की एक कॉन्फ्लिक्ट उनकी लाइफ में रह रही है। फिर से कहूँगी, इस Relationship की वजह से, पर्सनल फ्रंट, प्रोफेशनल फ्रंट, किसी भी फ्रंट की वजह से हो सकती है, उनके मन में दुविधा उलझन हो सकती है और कहीं वो बहुत ज़्यादा इन्हीं चीज़ों को लेकर सोच रहे हैं और हो सकता है कि you know मन में बहुत ज़्यादा, फिर से मैं कहूँगी, इस चीज़ के ऊपर चिंतन कर रहे हैं, लेकिन जो उनको एक्शन इनिशिएटिव्स लेने चाहिए एटलीस्ट मिड जुलाई तक नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। कहीं इनडिसाइसिवनेस वाली एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, अपने ऑप्शंस चॉइसेस के बारे में सोच ज़्यादा रहे हैं कि भाई उन्हें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, डिसीजन और चॉइस भी नहीं ले पा रहे हैं, कहीं इससे रिलेटेड भी इश्यूज मसले फेस करते हुए दिख रहे हैं। एंड एंड जुलाई में भी कहीं वही एनर्जीज उनकी कंटिन्यू होती हुई दिख रही हैं। यहाँ पर टू ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि बहुत in and out, up and down उनकी एनर्जीज रह रही हैं, ना तो वो कम्प्लीटली आ रहे हैं ना वो कम्प्लीटली जा रहे हैं, कभी कुछ उनकी एनर्जीज हैं कभी कुछ हैं, और अगेन कोई डिसीजन कोई चॉइस लेना है तो नहीं ले पा रहे हैं। एक मन उनका हाँ कहता है तो एक मन उनका ना कहता है, और इसके लिए सब स्कॉर्पियोज के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन टॉक्सिसिटी नेगेटिव एनर्जी का कार्ड कहता है कि मन ही मन चीज़ों को लेकर बहुत नेगेटिव हो रहे हैं, बहुत टॉक्सिक एक एनर्जीज उनके मन में रह रही हैं। अब देखिए रीज़न अगेन सब स्कॉर्पियोज के Partner के लिए डिफर करेंगे। और अब देखते हैं स्कॉर्पियोज की जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जुलाई स्टार्टिंग के लिए यहाँ पर two of cups reverse and abandon के कार्ड्स कहते हैं कि एक डिस्टेंस आप दोनों के बीच में रह रहा है। अब इस डिस्टेंस के लिए सब स्कॉर्पियोज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे और डिफरेंट लेवल्स पे डिस-, ये डिस्टेंस रहेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि फिजिकल लेवल पे आप लोग एक दूसरे के साथ हैं, लेकिन मेंटल इमोशनल डिस्कनेक्ट रह रहा है, या फिर you know कितनी बारी होता है ना कि हम अपनी फीलिंग एक्सप्रेस नहीं करते हैं, साथ होते हुए भी हम वो साथ नहीं महसूस करते हैं। तो ऐसी एनर्जीज भी हो सकती हैं कुछ स्कॉर्पियोज और उनके Partner के बीच में। कुछ के लिए हो सकता है कि इमोशनल मेंटल लेवल पे कनेक्टेड है, लेकिन फिजिकल लेवल पे एक डिस्टेंस महसूस कर रहे हैं। और अबैंडन का कार्ड अगेन एक दो चीज़ें कहता है। कुछ स्कॉर्पियोज को ऐसे लग सकता है कि आपके Partner ने आपको अबैंडन कर दिया, छोड़ दिया, या फिर स्कॉर्पियोज आपकी ऐसी एनर्जीज हैं जहाँ पे आपको ऐसे लग रहा है कि फाइनली आपको इस Relationship को छोड़ देना है, आपको इस Relationship को, Partner को अबैंडन कर देना है, मतलब अगेन छोड़ देना है। तो कहीं देखिए इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप लोग ऐसा कर रहे हैं, बट येस आपका या आपके Partner का इस तरीके का थॉट प्रोसेस रहता हुआ दिख रहा है। और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज भी पोटैटो काउच का कार्ड कहता है कि उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते हुए दिख रहे हैं।
कहीं वो एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट नहीं रहता हुआ दिख रहा है, कहीं उतना मोटिवेटेड Relationship के लिए, Partner के लिए आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं। जैसे होता है ना कि लेज़ी हो गए, भाई चाह तो रहे हैं, सोच तो मन में चल रही है लेकिन कुछ कर नहीं रहे हैं, वैसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और सरफेस लेवल के लिए एम्परर रिवर्स का कार्ड कहता है कि थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक हो रहे हैं, या फिर बहुत हैपहैजर्ड मैनर में चीज़ें रह रही हैं, एक स्टेबिलिटी नहीं है, एक सिक्योरिटी नहीं है, एक सिस्टमैटिक तरीके से चीज़ें आप दोनों के बीच में नहीं चल रही हैं, या फिर मैं कहूँगी जैसे एक Relationship होता है या फिर जैसे एक Relationship में होना चाहिए Partner का एटीट्यूड, Partner का बिहेवियर, वो एक आप दोनों के बीच में नहीं रहता हुआ दिख रहा है। एंड एंड जुलाई के लिए the chariot and internal suffering addiction के कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक को कोई चीज़ बहुत ज़्यादा बॉदर कर रही है, कोई चीज़ बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है और मन ही मन, जैसे बोलते हैं ना हम सल्क करते हैं, मन ही मन हम बहुत परेशान होते हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर आप लोग दोनों आगे बढ़ रहे हैं। अब देखिए कुछ के लिए हो सकता है दोनों एक साथ आगे बढ़ रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि अकेले आगे बढ़ रहे हैं और कुछ के लिए ये भी हो सकता है स्कॉर्पियोज आप या आपके Partner ट्रैवल कर रहे हैं और स्पेशली ये अगर लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है तो हो सकता है ट्रैवल करके दूसरे जन को मिलने जा रहे हैं या फिर you know आप दोनों एक साथ ही ट्रैवल का प्लान कर रहे हैं। तो कुछ पॉजिटिव चेंजेस सरफेस लेवल के लिए जुलाई एंड में आते हुए दिख रहे हैं, लेकिन जो भी सरफेस लेवल के लिए हो रहा है मन ही मन वो एक सुकून, वो एक पीस आप नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं या फिर इस Relationship में नहीं रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए इस चीज़ को सुन के बिल्कुल भी परेशान ना हो क्योंकि ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ जुलाई मंथ की रीडिंग है और जो हमने देखा एक परेशानी महसूस कर रहे हैं वो जुलाई एंड के लिए ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। दूसरा मंथ आएगा यानी कि जुलाई के बाद अगस्त आता है, अगस्त आएगा, अगस्त मंथ नई एनर्जीज लेकर आएगा और you know हम अगस्त मंथ में देखेंगे कि क्या हो रहा है। बट यस, जुलाई मंथ बहुत ग्रेट नहीं जाता हुआ दिख रहा है और स्पेसिफिकली एंड जुलाई में कहीं बहुत अच्छी भी फीलिंग इस Relationship में आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को नहीं रहती हुई दिख रही है। और आपके Partner की ज़्यादा ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं क्योंकि आपके Partner के लिए टॉक्सिसिटी नेगेटिव एनर्जी का कार्ड है। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की लव Tarot रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।